पाकिस्तान साइंस क्लब आज मैं आपको बनाना सिखा हूँ एक सिंपल तेलिस्कोप उसके लिए जो चीजे रिकॉाइड है वो है तो डिफरेंट लेंस इसमें एक जो लेंस है वो एस अब्जेक्टिव यूज कर रहा हूँ इस लेंस का जो नंबर है वो है 0.75 और इसकी फोकल लेंथ है 140 सेंटीमीटर जो के आपको किसी भी आम आप्टेक्स शॉप से मिल जाएगा और जो दूसरा लेंस है वो एस अब आई इंच है और यह जो बड़ा पीवी से पाइप है इसकी लेंज 140 सेंटीमीटर जो के फोकल लेंज के एकुल है और इसका दाया तू इंच है और इसके लिए हमें टेप भी रिकॉइड है और तर्मोपोर शीट सबसे पहले हम तर्मोपोर शीट पे मार्किंग करके एक बड़ा सब्सक्राइब करके जो के एकुल है टू इंचिस डाय के सब्सक्राइब करेंगे और फिर हम इस पे बिलकुल सैंटर पे छोडे पीवी सी पाइप से एक और होल गरेंगे जिसके बाद इसकी शेप एक डोनट की तरह हो जाएगी और इसितरह के हम आल-मोस्ट फोर पीसिस कर और उनको आपस में stick कर देंगे जैसे के यह पीस है इसको बनाने का मकसद यह है कि ताकि इसमें IP स्ट्यूब आराम से insert हो चागे और फिर हम IP स्ट्यूब को adjust करके different distance object की focus set कर सकते हैं और इससे हमें telescope से देखने में मदद मिलेगी अब हम इसके पार्ट को अपने PVC पाइप में fit कर देंगे और आप note करोंगे यह बिलकुल fit है इसमें आएगा क्योंकि हमने यह काटा ही इसके according था अब हम अपना आई पीस इस आई पीस ट्यूब के साथ हम इसको stick करेंगे और इसको हम paper tape की मदद से stick करेंगे और इसको कोशिश करेंगे बिलकुल center में और हर side से equally fit करें और अब हम इसमें अपना बड़ा वाले lens fit कर देंगे जो के हम as an objective यूज कर रहे है और इसको हर side से equal रखेंगे और कोशिश करेंगे कि इसको बिलकुल fix जोड़ें ताकि यह move ना हो और यह बिलकुल stick करके ready है अब हम जरमने अपना eye piece बनाया है उसको eye piece बनाया है उसको हम fit कर देंगे इसमें अब आप देख सकते हैं कि यह freely move कर सकती move कर सकता है जिसकी और ऐसे हम focal length adjust कर सकते है as you can see कि हमारा telescope अब ready है आए अब हम इसकी testing करते है कि मैंने अपने tripod stand से अपनी telescope को connect कर दिया ताकि इसको मैं stand बना सकूँ और इसको मैं अराम से handle करके distance object को दे सकता हूँ let's test it और देखेंगे इसके क्या results रहते है अपने अपने किसी चीज को देखने है और उस वाग रॉशनी बहुत जाद है तो हम लाइट हो कम करने के लिए उसके objective पे जो आगे लेंस लगावा है उस पे हम एक पेपर कट करके लगा देंगे और उस पे एक होल कर देंगे इस से light की intensity को control के जाता है और object जादा clear नदर आता है तो अब मैं इसको दुबार test करता हूँ I hope आपको आज का हमारे simple project पसंद आया होगा और next week का चांद आप इसी से देखेंगे